Hi guys, welcome करता हूँ, मैं आपको आपकी अपनी YouTube चनल JK Job Updates में आज की वीडियो काफी important है, उन सबी students के लिए जो की 10th class में पढ़ते हैं As you already know, मैं इस YouTube चनल पे जो भी वीडियो पोस्ट करता हूँ, मेरी हमेशा यही कुछ रहती है, मेरी एम यही रहती है, कि मैं अपनी जैंड की की यूद की help कर सकूं, जितना मुझसे हो सके तो आज का वीडियो मैंने create किया है 10th class के students के लिए, अगर आप गर बेठे science and mathematics की preparation करना चाते हो, तो यह वीडियो आप के लिए है वीकाज यहां पे schools तो खुल चुके है, बट कब बन हो जाएंगे, अक्सर यहां पे हालात खराब रहते हैं, हालात खराब रहने की वाज़ा से सबसे पहले schools shutdown हो जाते हैं, तो ऐसे में जो 10th class के students है, वो चाहते हैं, कि हमारा science and mathematics का जो syllabus है, वो जल से जल complete हो, वीकाज काफी lengthy syllabus होता है, यह दो subjects काफी important भी होते हैं, तो अगर आप गर बैठे study करना चाहते हो, इसके लिए आपको कोई internet connection नहीं चाहें, simply आपको क्या करना है, आपको एक video course purchase करना है, जिसकी link में video के निचे description में डाल दूँगा, जब आप ये video course purchase करोगे, इसमें आपको 175 plus video lectures मिलेंगे 31 chapters है, science and mathematics के जो कि आप prepare कर सकते हो, घर बैठे videos वाज करके, तो इन videos में चाहें आपको meme पढ़ाईगी, यह सर होगा, तो काफी अच्छे से आपको understand करेंगे, सभी lectures को जो भी आप study करोगे, इन videos के through, तो video की निचे description में मैं लिंक डाल दूँगा, इस video course की जो कि आप purchase कर सक इसके लिए laptop important है, अगर आपके पास laptop है, तो आप घर बेठे इन दो subject को अच्छे से prepare कर सकते हो, खुद को exam के लिए prepare कर सकते हो, अगर आपके पास laptop नहीं है, तो आप ये video course purchase नहीं कर, जिनके पास laptop है, वही इस video course को purchase करके फिर घर बेठे, offline study कर सकते है, इसके लिए आपको कोई internet connection नहीं चाहिए, तो okay, thanks, मिलते हैं अपनी next video में, मैंने सोचा कुछ students ऐसे भी होगे, जनके पर laptop होगा, जो चाहते हैं, हम अच्छे से prepare करें, खुद को exam के लिए, ऐसे भी students होते हैं, इसलिए मैंने ये video create किया, तो okay, thanks, मिलते हैं अपनी next video में